नमस्कार मेरे नाम मुबारक है और आप इस वक्त देख रहे हैं ललन टॉप की चुनावी यात्रा हम इस वक्त महाराष्ट में हैं महाराष्ट के बारामती में हैं लेकिन शहर में नहीं हैं हम जब 12 मती में थे तो हमें बताया जा रहा था कि 12 मती का जितना भी विकास है जितनी भी उसकी चर्चा है वो 10 किलोमेटर के रेडियेस में है। तो हमने सोचा उस रेडियेस से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं। तो हम इस वक्त है बारामती से लगभग 22 किलोमेटर दूर एक गाउं है गाउं का नाम है सुपा हम यहां के लोगों से बात करेंगे और पूछेंगे कि जो बारामती का विकास मॉडल है वो यहां तक पहुचा है या नहीं पहुचा है इंसीप की तरफ से काम करते हैं अब यहां लोग बता रहे थे अभी हम रास्ते में भी आले कि लेकिन हर बार अलग रदी पहले तो मुर्गाव प्रादिक्सिक योजना बनाई आर उदर जो नाजरे का तालब है वो तालब के वो जो ग्राउंड नीरे यह उसके ऊपर थोड़ा बारिश कम हो गया इसके लिए समस्य खड़ी हो गई है अचा बारिश की वज़े से समस्य खड़ी हुई है पर बारामती इह शहर में तो बारिष की वज़े से कोई समस्य होती नहीं की से आप यहीं से हैं यह दर का मोसम बारिष के ऊपर इदर की शथी में अपर सनी यह होरा यह की से औरक ès आए पानी के पीने की पानी की खेती की इस Supreme पाब साल में पानी कभी चूलाई नहीं पानी कभी शुटाई नहीं शुटाई नहीं सर आप क्या करते हैं पेंटिंग का काम करते हैं चलिए पानी से बढ़कर भी कुछ और बात कर लेते हैं तो आप काम यहीं गाव में करते हैं बरामती जाते हैं गाव में चलता है काम तो आपका काम चल रहा है ठीक यहां रोजगा क्या वास्ते थोड़ा जो काम चल रहा हूं हो दिमेंगाती से चल रहा है इसकी पानी वज़ा है काम धीरे होने क्या वज़ाए मतलब स्पीड से काम नहीं हो पा पर आगर है अभी यह काम करेगा यह काम करेगा तो हमें किसी के उपर तो विश्वा डालना पड़ेंगा तभी यह काम बन जाएंगा हमारे यहां कुछ महिला हैं हम महिलाओं से भी बात करते हैं गाओं में मैम आपका क्या नाम है हसीना हसीना आप इसी गाओं में रहती है आपकी क्या समस्य है क्या पानी नहीं है दंदे नहीं है पानी की वज़े से अच्छा दंदे नहीं है कोई काम दंदा नहीं चल रहा है को कॉछ तो क्या लोग कहां शहरों में जाते हैं को शहरों जाते कौन करते अच्छा यह भी काम नहीं किसी प्रधान मंतरी मोदी जी को जानती है आप हो जानती और उन्होंने जितनी योजनाए चलाएए आपको कुछ पता है आपको नहीं पता है आपका बैंक अकाउंट है जंदन में खुला था पहले से नहीं है अब यहां जो स्कूल है यहां स्कूल है काउं में कितने तक पढ़ाते हैं चौधा भी तक है यहांपर यहनिक कॉलेज भी जीनियर कॉलेज भी यहां पर है ठीकि आप utsarplic and ऑफ पन्जे गाओं आपका क्या नाम है पलवी लूंकर आच्छा तो यह सरकार की योजणा है कासफर से मेलाओं की नहीं है inf eles सब तो कई बार तो ऐसे होते हैं कि कांग जी कारवाई में बहुत चोटी सी गल्ती होती है कई बार कोई अरेंज नहीं कर पाता क्युंकि गाउं के बोले बाले लोगों को पता नहीं व ine तो आप लोग क्या उनकी help करते हैं समझाते ही कि ऐसे करो हां वहीं समझाते हैं अगर कुछ certificates में वेगर अगर problems हो तो हम उनके solve करते हैं जितने हम हमसे हो पार है उस तरह से हम लग solve करते हैं उनके problems अच्छा तो और जो गाओं की बाकी की समस्याएं हैं तो आपका क्या एक तरीका होता है कि जब गाओं के लोग आपको कुछ बताते हैं कि गाओं में यह नहीं है यह समस्याए वगर तो आप आउपर तक कैसे पहुचाती है किस को आप contact करती है किस तरह से आपका system ग्राम सबा एक तब किला नहींदि का दोस्चा 3 कि जो एक पहले कुछ लोगों ने समस्याए बताएं आपको जैसे पाणि की समस्या थि जैन में भी थी, कुछ लोगों की परस्टनल समस्या होती है वह भी वो ग्हाम समय में बता देते हैं, अच्छा और गावम में जो स्कूल है, हुहाँ टीचर विचर कितने हैं, सब ठीक है, सब ठीक है, एजुकेशन बच्चों को सही मिल रहा है और क्या किस तरह कि स्वास्त कि समस्या है कैसी है यहां पर यहां के रहा यहां पर खाजगी यह भी है तो सरकारी जो हस्पिटल ले मां स्टाफ आता है टाइम से आता है अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो उसकी नोटे समय जाती है तो गाउवाले शिकायत करते कि हम सरकारी उस्पिटल गहते हैं वहाँ एक डॉक्टर नहीं था यह दवाई नहीं थी है मैं प्राइवेट से लिनी पड़ी नहीं कभी ऐसी शिकायत आई तो उस पर अमल किया गया है अगर नही करती हैं मैं अपने घर की समस्षे बतार यह राजकार पॉलिटिक्स छोड़ती है अपने पानी फाउंडेशन में भाग ले आए अचा पानी फाउंडेशन जो आमिर खान का है हो आम सब मिलकर करते हमारा सर पंच हमारे सद्दश माहिला सद्दश्य इतने इस सब ने भाग अच्छी तरह से हमारा काम चल रहा है हम साम को आठ बजे तक रात को एक दूपए भी बच्चे आप वोड़ देती हैं हो किसको क्या सोचके वोड़ देती कि घर में किसी ने बोला है बेटे ने कहा है अस्बंड ने कहा है या खुद के दिमाग से नहीं हमारे खुद के दिम अगर बचाओंगा मैं चोकीदार हूं मैं मैं हूं सब कुछ तो अगर मोदी जी इतना कुछ कह रहे हैं तो उनका अगर कैंडिडेट है तो क्या आप उन कैंडिडेट को वोड़ देंगी क्योंकि वोड़ अल्टिमेटली मोदी तक पहुँचेगा क्या चलता है आपकी दिम कांचनकूल बोल देती है कि वह आपको सब पानी की समस्या आपकी खतम है उनको चुन कर देंगे तो आप उनको वोड़ देंगे तो अगर बीजेपी कैंडिडेट यह कहता है यहां पर कि हम पानी की समस्या खतम कर देंगे तो आप उनको वोड़ देंगे ठीक है अभी फड अभी तक तो पानी की समस्या आपकी जड़ से खतम हुई नहीं समस्य तो है इसके लिए इदर पानी की समस्याओं से निपटने के लिए सरकारे काम करती है ना स्टोरेज के तरीके ढूंडती है पानी पहुचाने के तरीके ढूंडती है अगर कोई पार्टी और या कोई परिवार किसी खेतर में बर्सों से है वो उसका अपना कोर वोटर है सब लोग उन पर अंदा यकीन रखते हैं ठीक है ना तो वो दिम्मेदार होंगे न कहीं नहीं कि यह बताने की वही सुपाग आओं में पानी की समस्या आप भी है चाहे 10 परसंटे 20 परसंटे 50 कुछ भी है ना कि खतम तो नहीं हुई सब लोग कह रहे आप उपसर पंचे तब भी कहरी कि समस्या है आप कह रहे वह आप राष्ट्रवादी का क्लिए काम करते हैं आप कहरे हैं ना समस्या तो फिर अगर बीजेपी बोलती है कि हम खतम कर देंगे तो फिर आप जाएंगे बीजेपी के साथ वो बोलते हमारी मीटिंग है हम उपर के अधिकारिज से बोलेंगे तो मिटिंग ख्ली मीटिंग क्ली चालीस मीटिंग हमारा एदर हुई है सबको पूछो तो कुछ किस किस गाव के पैसे वापस दिये लेकिन उसको पानी नहीं मिला है और जो बीजेबी सरकार किसानों की कर्ज माफिय की बात करती है तो उसका क्या एक्सपिरेंस है आपके काउड़? हमारा एक्सपिरेंस ऐसा है जो इमानदारी से जो इधर सोसाइटी बोलते है उसको पिककर्ज बोलते है वो इमानदारी से जो पिककर्ज भरता है उसको खाले उनको मैं क्या बोलता हूँ जो इमानदारी से जो हर साल सोसाइटी लेता है वो हर साल इमानदारी से पैसा भरता है उनको खाली मिला है 25,000-15,000 और जो 10-10 साल सोसेटी में गया नहीं उनके जेब में डेल डाक रूपए वो स्यासने डाला है ऐसा कोई रहता है क्या ये गलत बात है ये सब अच्छा तो बाच्पा वाले वो एंसीपी वाले बाच्पा वालों से पूछते हैं कि पिछले पांच सालों में क्या किया ठीक और वो वाले इन लोगों से पूछते हैं आपने 25 सालों में क्या किया तो ये तो चल रहा है यह आप आगे यह बताइए बताइए पार्टी का वर में पूरा सुखा था तो सुखे के वज़े पूरे इजस के वज़े से चोटी चोटी तालाब हो गए हैं फिर एक हमारे यह बोर करोड़े के बड़ा बड़ा तालाब हो गए हैं और फिर और मुर्गाव प्रादिशिक चीक बड़ी योजना हो गए पीने की पारिंग लेकिन जो काम करते करते वक्ते ही ना वो प्राब्लेम चलता अच रहता है ना अच्छा काम किया है काम किया है लोग कहेंगे वर जब हम 12 में थे तो काफी सारे लोग हमें यह बोल रहे हैं तो काम संस्या करते हों है लेकिन शूंतरे वार कशी मूसा है अच्छा कट Ohh यह बेसिड थे देदाता हम और जोन्द तो मिशुना करते हो सब्सक्रत करते हैं और वे पानग पीने क्टाने पाने की प्रत्समा का है हाभ आर जो वह पनी नहीं प्रोब्लम है हमें प्रümü जो यह पानी से कोई मतलब नहीं है ना राष्ट्रवधी ना कांग्रेस्ट ना कोई प्राब्म नहीं हम इस यह आगे गाउं के मजदुर रहे या किसा नहीं यह आम आदमी तो उनको सिर्फ सबसे पहले पानी चाहिए और वह पानी नहीं है आज हम हमारे गाउं के अंदर हम पानी बना रहे तो वह पानी फॉड़ेशन के आगे आगे आप ठीकाव खोंदें के लिए जा रहे है वहाँ पत्थर है पुरा तो हम किसले आदमीं को कुछ न कुछ का फाइदा होने जाए कि आगर यह पहले से किसी ने बाजे बोलो कोई कोई बख्ष्च वाम कोई लेन देनने अगर उन् कि अगर हमारे गाव में पानी होने से और भी मान लिए लेकिन जो पिने का पाणी है घर के सब इंसानी इनको पानी का सिब्ढिते हैं फिलालिवाओं में हमारे घाव का जौ अब नल नल का पाणी आता है यह नोगे पाणी के अंदर जो तावाइडा ततावाइडे दाला लेकिन तालब के अंदर तो गाव के अंदर पुड़ा भीमारी फ़ल जाएगी जी इसलिए हमने गाव के अंदर माइक सिस्टम में क्या आप लोग पानी मत प्यों नलके में जो पानी आएगा वो इस्तमान के लिए इस्तमाल करो पिने के लिए पानी नहीं है क्यों गंदा बानी अगरो पानी से आप कोई प्याचेश कुछ भी लग सकता है इसलिए हमने पूरा गाव में बता है माइक सिस्टम से हमारे वही सब से वाला पीने का पानी चाहिए कोई पक्षिस लिए नहीं हमें तो बारामति यहां से सिर्फ बाइस किलमेटर है कि हम बरास्ट्रों हम पानी लाएगे वाजे वह हम पट्टी बरते कभी-कभी पानी एक साल में दो बार पानी आता है फिर हमने उसके पट्टी बरी ही बरी पनाश सकते हमारे कोपरा भी नहीं भी जाए अब तक पानी आपके खेतों तक नहीं पहुंचा है अब यह जो सुपा का परिशर है इस परिशर में जो भी काम हुआ है आज तक अभी जाना इस रिसाइका हो उसो पावर साहब के माध्यम से इधर सब काम हुआ है और इसी बज़े से आज नीचे का जो भाग देखा है हमने और हम उदर भी गए थे लातूर बार्शी उस्मानाबाद नांदेड उदर की जो परस्तिती है उससे आच्छा परस्तिती हमारे इस 42 जो काव है इधर पुरंदर उससा रहेगा जानाई सिरसाइ रहेगा इधर से 70 टके काम जानाई तीस टके काम नहीं हो नहीं हुआ इसकी बज़े से आज इस सब प्राब्लेम आ गया आप सहमेत हैं अभी आपके सामने मेरी बहें नहीं है पानी सिरसाइ की स्कीम नहीं होती तो इस सुपा के सभी लोगों को पास्टो पास्टो रुपई को देखर चोफला से पानी लाना पड़े तो कहते हैं अगर नहीं पानी जो पानी जो हमारे गाव में यह गाव और बाराव वाड़ी तो हर आदमी को हर आदमी को हर आदमी को जैसी लातूर बारशी उस्मानाबाद नांदेड की जैसी परस्तिती है वह इसी परस्तिती सुपा की हो जाती है यह अर्गुमेंट तो ऐसा है ना सर फिर कोई इंडिया वाला यह कहें हमें लातूर बारशी उस्मान बारशी कोई लेंदेन नहीं है आप अब हमारे बारामती तश्रील और सुपागाव में आए हम से यहां की बात बोलेंगे हमारे आप पाजवरत सही में दिक्कत क्या है यह पास साल में बारिश बिलकुल नहीं हुआ है जैसे तरीक से होना चा पास साल में पानी बिलकुल नहीं आ गया लेकिन मैं बोल रहा हूं कि पास साल में दो बार पानी जानाय सिरसाई के तलब में आ गया था और उसका एटीवन परसंट जो बिल ता वो शासन के दरब से ब्रब देया था और 19% बिल खाली हमारे खिसान लोगों के जब में से डा पूरा पानी पेच्छे फेल जाता है और जो यह सुपा का तला बेश्किम पूरा नहीं किया जानाई चिर्शाएका वह पात साल में एक जो सत्तर टक्का राष्ट्रवधी कॉंग्रेस परड़ी सत्तर टक्का काम पात साल के पिसले हुआ था यह पात साल में वह भाजेबार श शिवसाना के सरकार में एक टक्का भी काम नहीं किया खाली वह आस्वासन देता है और आईसा ही खाली बोलते है कुछ काम नहीं किया है पात साल में एक टक्का जानाई चिर्क है उदर पानी का कुछ देखा नहीं चारा चावनी नहीं लोगों को चारा नहीं दिया कोई पात प्रोजेक्ट में जमीन गई उसका मुआवजा तो मिला नहीं जो भी जो भी प्रोजेक्ट में जमीन किया है सर एक मिनिट वो बंद पाइबलाइन से सुपा तक पाइबलाइन बंद पाइब से आया है और इदर दुसरा पुरंद रुपसे का दुसरा टप्पे का काम है वो अंदर से लिया है उदर वो भुयारी भुयार लेकर उदर से काम उदर किया है पूरा स्किम जो किया उपर के सुपा पच्चिम भागे उसके पच्चिम भागे आपी तक नाला बनाए नहीं नहीं नंबर चारी पूरा गाई भी हो गए पहला नक्से में था और गाउन में था अभी ग्राउंड चेक आए वह और नक्सी भी आए अभी जो किसाने उनके लिए बिल्कुली नहीं है अब आप सर्पंज हैं क्या नाम है आपका स्वातिया निन हिरुएं स्वाथि आनीलहृवें आप बताए यह जो पानी की समस्या है आके गाव में पाईचा आप बहुत गंबीरें यह पाजबा केसरा कारण ने कामने कीा तो आप बताईए आपका क्या टेक्स भाए यग यह प região इतना पानी देना चाहिए जितना देना चाहिए तो चोड ने रहे उदर वह जितना वह स्टॉक रखता है पुना के लिए इसलिए यह सब प्राब्लेम में आ गया भी तो पवार साहिब कुछ नहीं करते इस मामले में इसलिए दादा और ताई कलेक्टर हपीस पे गए थे इदर उपशन हो गया था उसके बाद क्या हुआ कई ने कोई दिक वो तो उसने कोई पर जिस इलाके में किसी फैमिली उनके तो पूरा मतलब 12 सिर्फ 12 किलो में ठीक हो बाके सब खराब तो फॉइंट नहीं है और का महराश्ट का अधुरम कर्या प्रॉब्लेम है आज पूरे महराश्ट ने दुश्काल है मज़े शूप परस्थी पुरे महराष्ट में नहीं तो फिर 12 मती का 10 किलिमेटर उस दुश्काल से कैसे बच गया वह क्या है कि उदर का धरन है उदर कोई शिटी नहीं है उस धरन पे इसलिए उदर का जो कैनल है वह चलता है उदर से और वह इदर जो है हमारा बारामती से जो क्यानल जाता है वो उसमें कोई भी सिटी नहीं है वो पोरा धन बराए ना उसलिए उनके कानल है ना सर आपको कुछ कहना है पुना के जो गाट्जेन मिनिस्टर है जो अभी लोग सवा कैंडिडेट है वो पुना सिटी के लिए स्टॉक करके रखने है जैसे कि पहले कंडिया जी दादा ने कहा कि यहां पहले बार फॉर Gonzalez लगा था तो पारटीओं की आपसी खेसा है पर अगर खडख्वासलाश दयम से अगर पानी ने चुट रहा तो यहां तक पानी पानी भौने वाग लिए हैं सुपाइक के तरफ से तो पानी बारिश घाएगा उसका एक काम करेगे तो उसका एक हज़ा लेटर पानी गड़े में जम हो जाता है तो अल्टिमेटली यही हुआ ना कि सरकारे फेल हो गई और गैर सरकारी लोगों को अगे आना पड़ गया सरकारों से तो नहीं हुआ यही हुआ ना तो अल्टिमेटली इंडिया में विकास इसी तरह से काम करता है कि जब सरकारे फेल हो जाती है तो लोगों को खुद ही इनिशेटिव लेना पड़ता है हम बारामती से कुछ किलोमेटर दूर है यह गाउं है यहाँ पानी की समस्या है यह गाउं का नाम सुपा है यह बारामती में आता है बारामती वही जहां पे पवार खांदान का एक छत् और जिनके बारे में हम इच्छा में फिर बता रहा हूँ, हम इच्छा ने कहा था कि अगर हमें महाराष्ट जीतना है, तो हमें बारामती जीतना पड़ेगा, पता नहीं उनका इस अपना पूरा होगा या नहीं, यहां के लोग पवार खांदान से अपना विश्वास उठने देंगे या नहीं, यह तो वक्त बताएगा, फिल हाल हम आप तक सीसारी खबरे लाते रहेंगे, आप हमारी एलेक्षन कबरेज देखते रहेगा, हम महाराष्ट में हैं, यहां से आगे हम पुने जाएंगे, मेरे साथ रज़त सेन है, आप देख रहे हैं ललन टॉप की शु